दोस्तों good morning welcome back to my YouTube channel women diary. I hope आप सब ठीक होंगे और मेरे ब्लॉग का इंतज़ार कर रहे होंगे। तो मैंने सोचा मैं शुरू कर देती हूँ। अभी ग्यारह बज रहे हैं मॉर्निंग के और आज है बाईस जून और सैटरडे आज। मेरी को छुट्टी है सैटरडे संडे छुट्टी होती है आजकल इसको गर्मियाँ लगी हैं तो इसको सैटरडे संडे जो है वो ऑफ़ है स्कूल से। तो अभी काम वगैरह मेरा भी ख़त्म हुआ जस्ट झाड़ू पोछा लगाया क्लीनिंग वगैरह का। बाकी ब्रेकफास्ट में मैंने आज बनाया था BenganKaBharta और साथ में दो मिनट में बनने वाला रायता। चलिए वो रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ, जल्दी से देख कर आइए, फिर मिलते हैं हम।
तो इस तरह से बैंगन को मैंने वॉश करके इस तरह से तीनों चूल्हों के ऊपर देखिए, इसमें मैंने बीच से कट लगाया है बैंगन में, क्योंकि बैंगन में आपको पता है कीड़े वगैरह होते हैं तो इससे ऐसा होता है कि पता चल जाता है कि कीड़े तो नहीं कहीं। कई बार ऐसा होता है बाहर से साफ दिख रहा है पर अंदर कीड़े होते हैं फिर भी। फिर मैंने चेक करके इसको इस तरह से तेल लगा के तीनों चूल्हों के ऊपर चढ़ा दिया। देखिए भूनने के लिए इस तरह से भूनेंगे इसको अच्छे से।
अब हम इनको सारी साइड से अच्छे से भून लेंगे ताकि बाहर का जो छिलका है वो इस तरह से देखिए जल जाए अच्छे से, क्योंकि ये छिलका जो है वो निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये जलेगा, थोड़ी सी भूनने की स्मेल आएगी इससे, तभी ये अच्छे बनते हैं। ये देखिए अभी हमारे जो बैंगन है वो भुन गए हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने तीन जो प्याज हैं, तीन ही बैंगन है मेरे पास और तीन ही मैंने प्याज ले लिए। यहाँ पर मीडियम साइज़ है प्याज का। तो इस तरह से देखिए अब हम करेंगे प्याज को चॉप। वॉश करके मैंने रख लिए थे ये पहले ही। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल डाल दिया कढ़ाई में। आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं।
तो ये प्याज मेरा चॉप हो गया, मैंने चॉपर में चॉप कर लिया इसको अच्छे से। और अब देखिए इनका छिलका भी निकालना है मुझे, जो ये भून लिए मैंने। आराम से आसानी से निकल जाता है, अब थोड़े ठंडे हो गए हैं। पहले गर्म थे तो मैंने ट्राई किया था बट नहीं निकल रहा था तो गर्म लग रहा था मुझे। बट अब मैं इसको जैसे तड़का लगाती जाऊंगी उसके बाद निकाल लूँगी इसको। तो इस तरह से देखिए पहले मैंने लाल मिर्च डाल दी है, यहाँ पर थोड़ी सी मेथी दाना डाला मैंने इसमें। मेथी दाना ज़रूरी होता है क्योंकि ये बाया करते हैं ना ये जो बैंगन होता है, तो काफ़ी अच्छा रहता है। फिर मैंने जीरा डाला इसमें। इसके बाद मैंने ऐड किए यहाँ पर प्याज। प्याज को भी हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। इस तरह से हिला हिला के मैं इसको पका रही थी। फिर उसके बाद मैंने इसमें मसाले ऐड किए। मसाले जैसे हल्दी हो गई, अपने अकॉर्डिंग आप एस्टिमेटेड डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच हल्दी, डेढ़ कर चम्मच नमक और एक चम्मच मैंने लाल मिर्च डाली है यहाँ पर। फिर अब ये ठंडे हो गए थे मेरे बैंगन, तो मैं इनका जो छिलका है वो निकाल रही हूँ। देखिए ईज़िली निकल जा रहा है, देखिए, क्योंकि अच्छे से भुन गए थे। अब देखिए मैंने दो टमाटर ले लिए, अब मैंने इनको चॉप करके भी ऐड कर दिया यहाँ पर प्याज में, क्योंकि प्याज हमारा भुन गया अच्छे से।
अब इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए पका लेना है हमें टमाटर को। थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया ताकि ये टमाटर जो वो अच्छे से गल जाए। अब इसको हम ऐसे छोड़ देंगे एज इट इज़ और यहाँ पर जो मैंने छिलका उतारा है इसका बैंगन का, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे क्रश कर रही थी इसको, जैसे थोड़ा सा मैश करके, फिर ये मतलब अच्छा बनता है। अब देखिए दूसरी साइड जो हमने ये टमाटर की प्यूरी ऐड की थी, वो भी अच्छे से मिक्स हो गई देखिए इसमें। अच्छे से मसाला हमारा रेडी हो गया है, भुन गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे ये बैंगन। अब इसको इस अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से क्रश कर करके मिक्स करेंगे ताकि इसका जो है वो मतलब एक अच्छा सा टेक्सचर बन जाए और उसको ढककर थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे हम। दस कर मिनट तक इसको हम पकाएँगे अच्छे से, ऐसे ही ढक्कन देकर बीच बीच में हिलाते रहना है आपको। फिर देखिए हमारा जो Benganka Bharta है वो रेडी हो गया है इस तरह से। तो आप भी बना सकते हैं इसको ईज़िली। नेक्स्ट हम बना रहे थे यहाँ पर रायता। तो यहाँ पर दही था मेरे पास, दो तीन कटोरी में हो गया था दही, कुछ ताज़ा था कुछ पहले का रखा हुआ था। अब इसको मैं बड़े से बाउल में देखिए इस तरह से डाल करके उसको ग्रेट कर रही हूँ थोड़ा सा, बिस करना है हमें इसको ताकि थोड़ा सा इसका स्मूथ हो जाए, मतलब ये इसमें जैसे होते हैं ना गुठले सी होती हैं इसमें भी, तो ये स्मूथ हो जाए एकदम से। फिर इसका रायता काफ़ी अच्छे से बनता है। तो इस तरह से बिस्क करना जो है वो ज़रूरी होता है अगर हम रायता बना रहे हैं तो। तो आज यहाँ पर बना रही थी मैं बूंदी का रायता। ये दो मिनट में तैयार हो जाता है रायता बूंदी का। तो यहाँ पर देखिए मैंने पानी गर्म कर लिया है इसमें और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं बूंदी। ये पुदीने वाली बूंदी रखी थी मेरे पास, तो मैं इसको ऐड कर रही हूँ यहाँ पर। देखिए इस तरह से थोड़ी देर मतलब एक मिनट के लिए छोड़ के इसको ऐसे पानी स्ट्रेन करके इसमें मिक्स कर देना है हमें दही में। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाली काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा काला नमक। आप चाहें तो कोई सा भी नमक यूज़ कर सकते हैं, जैसा भी आपको अच्छा लगता हो खाने में। तो यहाँ पर मैं काला नमक यूज़ कर रही थी। अभी हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पून की हेल्प से। और देखिए टेक्सचर जो है वो रायते का कितना अच्छा लग रहा है। ना ज़्यादा मतलब हमें थिक रखना है इसको, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। इसी तरह का जो है इसकी थिकनेस होनी चाहिए रायते की। ज़्यादा पतला रायता भी अच्छा नहीं लगता है और दो मिनट में तैयार हो जाता है रायता। काफ़ी easy recipe है ये भी।
आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। दूसरी साइड देखिए मैंने गमलों को बाहर रखा था, मैंने सोचा बारिश आ रही थी हमारे यहाँ तो मैंने इनको सबको निकाल कर रख दिया था बाहर, बट बारिश हुई नहीं कल, पिछले कल। तो यहाँ पर देखिए अब मुझे इनको सबको उठाना पड़ेगा क्योंकि ये इंडोर प्लांट्स है इसमें, तो ये धूप में ख़राब हो जाएंगे क्योंकि अभी धूप निकलने वाली है, थोड़ी देर में धूप लग रही है, आज धूप हो जाएगी अच्छी खासी, तो फिर इनको अंदर रखना पड़ेगा मुझे। तो देखिए कुछ तो इस तरह से हो गए हैं। देखिए आजकल कोई फूल नहीं खिले मेरे पास।
क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है हमारे यहाँ। कुछ को तो मैंने इस तरह से हैंग किया, कुछ देखिए सकुलसेंट क्या बोलते हैं इनको, सकुलेंट बोलते हैं आई थिंक मेरे को बोलने भी नहीं आ रहा है। और ये देखिए इस तरह से रखे हैं मैंने विंडो के ऊपर, तो ये काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं अभी तो। अभी मुझे इनको सबको उठाना है बारी बारी और ऊपर रखना है, स्टेयर्स के ऊपर रख देती हूँ मैं इनको, क्योंकि इंडोर है, आपको पता धूप में ख़राब होने से बचाना भी ज़रूरी है इनको, नहीं तो ये ख़राब हो जाएंगे अगर ज़्यादा तेज़ धूप इनको लगेगी तो। तो बारिश तो हुई नहीं, अब मैं इनको रख देती हूँ। मैंने सोचा था बारिश हो जाएगी तो ये अच्छे से चल पड़ेंगे फिर मेरे ये प्लांट, क्योंकि आपको पता है बारिश का पानी नाइट्रोजन होती है, उसमें फास्फोरस होती है, काफ़ी ज़्यादा मिनरल्स होते हैं बारिश के पानी में, जो फूलों के लिए, पौधों के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। उससे ग्रोथ जो है वो काफ़ी अच्छे से हो जाती है पौधों की। तो तभी मैंने निकाल कर रखे थे, बट बारिश हुई नहीं। अब इनको हम उठा लेते हैं जल्दी से सबको, जो इंडोर वाले हैं उनको मैं उठा दूंगी, बाकी जो धूप वाले हैं उनको तो मैं छोड़ दूंगी एज इट इज़ ही।
तो जस्ट अभी की मैंने डैडी के कपड़ों में प्रेस यहाँ पर रखे मैंने ये प्रेस करके। और अभी मीबू कर रहा है डिमांड, जो मैंने ब्रेड पुडिंग बनाई थी उसकी डिमांड हो रही है कि मुझे दे दो जल्दी से। इसको लग रहा है कि वो केक है, बट वो केक तो नहीं है। तो इसने पहली बार ही खाई वो ब्रेड पुडिंग। तो अभी देती हूँ मैं इसको भी, डैडी जी को भी दे देती हूँ और ख़ुद भी खा लेती हूँ, क्योंकि काफ़ी अच्छी बनी है। अगर आपने मेरी वो वाली रेसिपी नहीं देखी है तो जाकर जल्दी से देख लीजिए, उसका भी जो लिंक है वीडियो का वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, जल्दी से जाकर देख लीजिए। बहुत ही अच्छी बनी थी ब्रेड पुडिंग और घर की चीज़ है तो अच्छी ही है, मतलब खाने में कोई दिक्कत नहीं, खा सकते हैं, बच्चे भी खा सकते हैं, बड़े भी खा सकते हैं। तो अभी जल्दी से लेकर चलते हैं हम, दिखाती हूँ आपको। देखिए इतनी हमने खा ली थी रात को ही और इतनी सी बची है, हाफ बची है, मतलब हाफ हमने ख़त्म कर दी रात को ही। रात को ऐसा हुआ कि डिनर वगैरह कर लिया था, उसके बाद खाए, पर फिर भी मन नहीं भर रहा था, तो काफ़ी ज़्यादा खा ली सबने। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा ये वाली रेसिपी। अभी इसको करती हूँ मैं सर्व, तो आप भी खा लीजिए अरेबियन ब्रेड पुडिंग, जल्दी से बनाइए और खाइए ज़रूर, क्योंकि अच्छी बनती है। अभी लेकर चलते हैं हम, वीबू और डैडी जी को दे देती हूँ मैं। तो करते हैं आज की वीडियो की यहीं पर ही एंडिंग। आई होप आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Take care, see you soon, bye bye.